तो हम चले lalbhag ka raja और आज हम करने वाले हैं night out क्योंकि हम रात को जा रहे हैं lalbhag ka raja। और ये रही हमारी पलटन जो बहुत एक्साइटेड है। मैं फर्स्ट टाइम जा रही हूँ वैसे। और ये देखो मेरी मम्मी पता नहीं किसको घूर रही है इतने सीरियसली। और वैसे ये लड़का आपको सीरियल किलर जैसा नहीं दिख रहा घूरते हुए मम्मी को, पर छोड़ो, बाकी सब अपने अपने पंचायत में एकदम सीरियस पंचायत कर रहे हैं कि lalbhag ka raja जाके करना क्या है, कैसे धक्का धुक्की करना है, शायद यही सब बात करेंगे दोनों। फिर हम पहुंच गए स्टेशन और इस स्टेशन से हम वॉकिंग डिस्टेंस पे पहुंच जाएंगे lalbhag ka raja। तो हमारा सफ़र शुरू हो चुका है। बीच में हमने ली एक दो सेल्फी क्योंकि वो ज़्यादा ज़रूरी है। और फाइनली इतनी मेहनत के और दो तीन घंटे के सफ़र के बाद हम पहुंच गए गए lalbhag ka raja और फटाफट से दर्शन कर लेते हैं अब। पर फटाफट से नहीं हो सकता ये दर्शन, आप लाइन देख सकते हो, ये आपको कम दिख रहा है मेरे कैमरे में क्योंकि मेरी हाइट कम है। इतनी ज़्यादा लाइन थी, इतनी ज़्यादा लाइन और गर्मी थी कि एटलीस्ट हमें तीन चार घंटे तो लाइन में ही गए, ऐसे खड़े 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 खड़े। इसमें रिकॉर्ड करने जैसा भी ज़्यादा कुछ था नहीं, पर फिर भी मैंने दिखाया। पर आप फिर भी जा सकते हो क्योंकि अगर आपको दर्शन करना है तो हम बहुत देर तक लाइन में खड़े रहे। बीच बीच में ऐसे टॉयज़ वाली जगह थी जो हमने देखा, because ये सारी चीज़ें I think advertisement के लिए लगी है, पर हमारा एंटरटेनमेंट हो रहा था because हम आम जनता है, हमें वीआईपी एंट्री नहीं मिलने वाली। और लाइन जो ख़त्म नहीं हो रही, और ये रहे वीआईपी लोग जो हमारे लाइन के बीच में से घुस रहे थे। बट कोई बात नहीं, उन्होंने मेहनत की होगी तभी वो वीआईपी में जा रहे हैं। नेक्स्ट ईयर शायद मैं भी जा पाऊँ। फ़िलहाल हम लाइन लगा लेते हैं। वैसे आप लोगों को भी अगर जाना है lalbhag ka raja तो आप बिंदास जा सकते हो, इतना कुछ लाइन और प्रॉब्लम नहीं होता है। दो तीन घंटे का सब स्ट्रगल है, बट फाइनली उसके बाद जो आपको व्यू देखने मिलता है और जो दर्शन होते हैं उससे आपको इतना सुकून मिल जाएगा कि आपको ये लाइन वाइन धक्का धुक्की सब भूल जाओगे। तो ये रहे lalbagh ke raja, बोलो ganpatibappamorya। और आप कहीं से भी चाहो, मुंबई से हर दूर दूर से लोग आते हैं इनके दर्शन करने, क्योंकि कहते हैं यहाँ पे जो मांगो पूरा होता है। तो प्लीज़ आइए। और गणपति के टाइम पे तो मुंबई का अलग ही मज़ा होता है। मतलब ऐसे तो मुंबई रात भर जगी रहती है, पर गणपति के टाइम पे तो एकदम मज़े वाली जगी रहती है। उसके बाद हम गए थक और यहाँ बैठ गए सड़क के रास्ते कोने में, क्योंकि हम नॉर्मल पर्सन है, होटल लेके तो रुकेंगे नहीं अब आधे घंटे के लिए। उसके बाद हमने फिर से चालू कर दिया वॉक करना और वॉक करते करते गए चिंतामणि। पर आपको सच बताऊं, मैं आपको चिंतामणि के दर्शन नहीं करवा सकती, क्योंकि वहाँ का लाइन देखने के बाद हम इतने थक गए थे कि हमने सोचा दूर से ही प्रणाम करते गणेश जी को और निकल जाते। पर वेट, मैंने लाइन का वीडियो लिया हुआ है, वरना आप लोगों को लगेगा कि मैं ऐसी मजाक कर रही हूँ, चिंतामणि में तो लाइन होती ही नहीं है। तो ये देख लो कितनी लंबी लाइन है, मतलब पता ही नहीं कहाँ शुरू होगी और कब ख़त्म होगी, इसलिए हम वहाँ से निकल लिए। वहाँ से निकलने के बाद एक ही टैक्सी में हम इतने लोग भर के गए कहाँ पे, आप गैस कर सकते हो?
वैसे मुझे पता है आप नहीं गैस कर पाओगे, पर कैसे ठूसे हुए हैं वो देखो। पहुँच गए मरीन ड्राइव, जहाँ पे बहुत सुकून और शांति थी। वैसे आप यहाँ पे वॉक करके भी आ सकते हो, पर हम बहुत ज़्यादा थक गए थे तो हम टैक्सी करके आए। और मरीन ड्राइव और स्टेशन तो बहुत पास पास में है, तो हमने सोचा यहाँ पे आराम से बैठते, रात बिताते और सुबह की पहली ट्रेन पकड़ के जाएंगे हम यहाँ से। और बहुत अच्छा लग रहा था। उसके बाद हमने खाया एप्पल, क्योंकि शायद हम फ्रेंडली बजट वाले एरिया में गए थे, इतनी रात को बाहर कुछ ज़्यादा खाने के लिए मिलेगा नहीं, इसलिए। और फिर हमने एप्पल वैप्पल खाने के बाद, ये पूरा सुकून लेने के बाद डिसाइड किया कि अब पहली ट्रेन पकड़ ही लेते हैं और फिर सब चलने लगे। स्टेशन से मरीन ड्राइव मुश्किल से पाँच मिनट है, तो आप वॉक करके स्टेशन जा सकते हो। इसके लिए हमने टैक्सी वैक्सी नहीं किया, क्योंकि मम्मी लोग भी आए थे तो उनको भी पता चले कि नाइट लाइफ कैसी होती है मुंबई में, ताकि वो हमको रात को भेज सके, जाओ बेटा घूम लो मुंबई, रात भर सेफ होता है। पर नहीं भेजेंगे वो पता है, लेकिन आप लोग अपने पेरेंट्स को दिखा सकते हो कि मुंबई रात भर चला चलता है तो वो भेज सकता है आप लोगों को। इतने थके हारने के बाद ये देखो ट्रेन में सब मुंह खोल खोल के कैसे सो रहे हैं। मैं बाकियों को नहीं दिखा सकती क्योंकि मैं खुद अपना सीट लेके बैठी हूँ। लोकल में एक बार अगर सीट चली गई ना तो वापस नहीं मिलती। तो प्लीज़ कमेंट करके बताओ कैसा लगा मेरा व्लॉग। वैसे मुझे पता है आपको बहुत मज़ा तो नहीं आया होगा, पर जितना भी है मज़ा तो आया होगा। Thank you.